Hello cancers, hello Aquarius, ये आपकी love reading है दिसंबर के मंथ की। आप स्विच कर सकते हैं role according to your situation. यहाँ एक्वेरियस की लव एनर्जी देखेंगे कैंसर के लिए, कैंसर की लव एनर्जी देखेंगे एक्वेरियस के लिए और फाइनल आउटकम। चलिए जल्दी से देख लेते हैं यहाँ पे क्या चल रहा है। एट ऑफ स्वोर्ड्स आ गया है, फोर ऑफ वॉन्ड्स आ गया है और फोर ऑफ पेंटिकल निकल के आया है। और बॉटम ऑफ the deck आप देख सकते हैं टू ऑफ पेंटिकल निकल के आया था, जो कि हमें दिखा रहा है यहाँ एक अनबैलेंस सिचुएशन है आप दोनों के बीच में। एक मतलब कुछ स्टक फेज चल रहा हो सकता है, कुछ अनबैलेंस्ड है, मतलब कि प्रॉपरली सब कुछ खुशहाल नहीं है, कुछ आप दोनों बस बैलेंस बनाने की कोशिश सी कर रहे हैं इस कनेक्शन में। चलिए बात कर ली जाए इस साइड के इंसान की, तो ये इंसान ऑलरेडी स्टक फील कर रहा है, बाउंडेड फील कर रहा है, खुद के बनाए हुए मेंटल टॉर्चर थॉट्स कुछ ऐसे नेगेटिव हैं जो इसे हॉन्ट कर रहे हैं, खुद के बनाए हुए जालों में फंसा हुआ है और खुद की बनाई हुई इस फियर्स की वजह से होल्ड बैक कर रहा है इस यूनियन को। हालांकि ये इंसान चाहता है यहाँ एक यूनियन हो जाए, फोर ऑफ वॉन्ड सेलिब्रेट करना चाहता है अपने पार्टनर के साथ, यूनियन भी चाहता है। Because of some negative thinking something is like bounding them, अपने इस फीलिंग्स को होल्ड बैक कर रहा है। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं दूसरे इंसान की, पार्टनर की लव एनर्जी की, कैंसर्स की। तो यहाँ थ्री ऑफ पेंटिकल दिख रहा है मुझे और नाइन ऑफ स्वोर्ड्स और नाइन ऑफ पेंटिकल। देखिए आप कैसे रेजोनेट हो रहा है, फोर फोर नाइन नाइन। तो थ्री ऑफ पेंटिकल यहाँ दिखा रहा है कि ये इंसान टोटली अपनी सिंगल वाइब्रेशन में है। अभी ये अगर आपके साथ डील नहीं कर रहा तो ये किसी और के साथ भी डील नहीं कर रहा, टोटली सिंगल वाली एनर्जी में है, कॉन्फिडेंस है पूरा इस इंसान को। दिन में ये दिखाता है मैं तो जी कोई फर्क नहीं पड़ता, I am okay, ठीक है। रात को लेकिन ये सोच सोच के याद करके आपको दुखी होता है, ये इंसान भी डिप्रेशन लेता है, पर आपको कभी भी पता नहीं चलने देगा ऊपर से कि एकदम बढ़िया हूँ। ये इंसान भी दिल ही दिल में यहाँ कुछ बिल्डअप करना चाहता है आपके साथ इस कनेक्शन में, लेकिन जाहिर नहीं होने देगा। टोटली सेल्फ लव भी कर रहा है, ये खुद की भी प्रोग्रेस कर रहा है, अपनी मनी पे फोकस कर रहा हो सकता है, किसी ना किसी वे में ये इंसान जो है अपनी तरक्की की ओर बढ़ रहा है, कॉन्फिडेंस में है, अपनी टेक केयर अच्छे से कर रहा है। हाँ, लेकिन कोई आ, ये बात है कि ये इंसान टोटली हायर वाइब्रेशन में है, कॉन्फिडेंस में है, ठीक है, वो लोचा नहीं है। चलिए फाइनल आउटकम देखते हैं। तो यहाँ थ्री ऑफ कप्स और स्टार कार्ड आया है जो कि सेलिब्रेशन और ब्लेसिंग्स को शो कर रहा है। सो नो मैटर अभी सिचुएशन जितनी मर्जी अनबैलेंस्ड हो आप दोनों के बीच में, लेकिन दिसंबर के एंड तक मुझे लग रहा है यहाँ कुछ सेलिब्रेशन वाली एक सिचुएशन आप दोनों के बीच में बनती हुई नजर आ रही है और साथ में यहाँ भगवान की ब्लेसिंग्स मिल रही हैं। तो यहाँ होप है कि यहाँ कुछ पॉजिटिव आप दोनों आगे पॉजिटिव वे में कुछ आगे बढ़ेंगे, ठीक है, दिसंबर के मंथ में। तो सेलिब्रेशन रहेगी और पॉजिटिविटी रहेगी आप दोनों के कनेक्शन में। हालांकि थोड़ा सा अनबैलेंस सिचुएशन है, but everything will be all right, right. So ये आपकी प्यारी सी रीडिंग थी, कैसी लगी मुझे बताइएगा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Okay friends, bye bye.